सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 13 दिसंबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए पहला प्रश्न क्या है, हाल ही में किस महिला लेखक को कलिंग रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा दिव्या दत्ता। तो देखो वैसे तो तीन जने हैं, एक हैं पद्मश्री श्रीनिवास उद्गाता जिनको कलिंग रत्न पुरस्कार मिला, एक है अरुण कमल जिनको कलिंग रत्न अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार मिला। लेकिन आपसे प्रश्न में पूछा है उस महिला लेखिका का नाम बताइए जिन्हें कलिंग रत्न पुरस्कार मिला, तो वो महिला लेखिका है दिव्या दत्ता, जिनको भी ये सम्मान मिला है। अभी कलिंग साहित्य महोत्सव का आठवें संस्करण का उद्घाटन उड़ीसा के जो पर्यटन मंत्री हैं ज्योति प्रकाश पणिग्रही, उन्होंने 10 दिसंबर को भुवनेश्वर में इसका उद्घाटन किया। और देश की आजादी के 75 वर्ष को चिन्हित करने के लिए उत्सव की थीम क्या रही? India at the rate 75 commemorating the republic of letters. तो नाम याद रखना दिव्या दत्ता, ये महिला लेखिका हैं जिनको मिला कलिंग रत्न पुरस्कार। बढ़ते आगे, बताइए किस राज्य में देश का दूसरा वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन बनेगा? तो आंसर होगा राजस्थान। तो मध्य प्रदेश के हबीबगंज रेलवे स्टेशन, वैसे इसका नाम अभी बदल करके रानी कमलापति स्टेशन हो गया है, तो इसके बाद रेलवे ने उत्तर पश्चिम रेलवे के जयपुर मंडल के गांधीनगर स्टेशन को वर्ल्ड क्लास बनाने के लिए चुना है और इस प्रोजेक्ट को 2023 तक पूरा कर लिया जाएगा। मतलब इस स्टेशन पर एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं होंगी, वर्ल्ड क्लास मतलब एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं आपको यहाँ पे मिलेंगी। इसकी लागत आएगी 150 करोड़ रुपए। और गांधीनगर रेलवे स्टेशन से तो आपको याद भी आता होगा, ये देश का दूसरा रेलवे स्टेशन बना था जहां का पूरा प्रबंधन, पूरा मैनेजमेंट महिला स्टाफ के जिम्मे है। अच्छा बताओ, अभी हमारे जो रेल मंत्री हैं कौन? अश्विनी वैष्णव, उन्होंने किस नाम से थीम आधारित टूरिस्ट सर्किट ट्रेन शुरू करने की घोषणा की थी? तो आंसर होगा भारत गौरव। और किस रेलवे स्टेशन पर भारतीय रेलवे के पहले पॉड होटल का उद्घाटन किया गया? तो आंसर होगा मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन। अच्छा बताओ किस देश ने दुनिया की पहली सेल्फ ड्राइविंग यानी कि स्वचालित चालक रहित ट्रेन शुरू की? तो आंसर होगा जर्मनी ने। और पूरी तरह से सोलर ऊर्जा से संचालित होने वाला पहला स्टेशन कौन सा बना? Chennai central railway station. अभी national high speed rail corporation limited के अध्यक्ष बने थे सतीश अग्निहोत्री। और मध्य प्रदेश का पहला स्वचालित रेलवे कोच वॉशिंग प्लांट ये कहां पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा हबीबगंज रेलवे स्टेशन में ही। और किस राज्य में रेलवे ट्रैक के ऊपर देश का 5 स्टार होटल बनाया गया? तो आंसर होगा गुजरात के गांधीनगर कैपिटल रेलवे स्टेशन में। और हमारे रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ कौन है? सुनीत शर्मा है। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
और हाँ गाइस देखिए, इंडिया के टॉप Bank एडुकेटर्स एक बार फिर अनअकैडमी पर आपके लिए ला रहे हैं ढेर सारी फ्री क्लासेस। तो अनअकैडमी की हर क्लास कंडक्ट की जाती है आपके Bank की हर परीक्षा की तैयारी को और भी ज्यादा मजबूत करने के लिए। और ये सारी फ्री क्लासेस आपको मिलेंगी अनअकैडमी पर, जहां पर आप अपने फेवरेट टीचर के साथ अपने घर से अपने पर्सनल शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। और अनअकैडमी की हर क्लास आप लाइव नहीं तो बाद में रिकॉर्डेड सेशन के द्वारा भी अटेंड कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो क्लास को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं। और आप लाइव क्लास में आस्क अ डाउट फीचर के द्वारा टीचर से अपने डाउट भी क्लियर करवा सकते हैं। और आप लाइव क्विजेज और टेस्ट सेशन भी अटेंड कर सकते हैं, जहां पर आपको अपनी लाइव रैंकिंग भी देखने को मिलेगी। और अनअकैडमी पर टोटल 12 भाषाओं में क्लासेस कंडक्ट होती है, तो आप अपनी फेवरेट भाषा में क्लास अटेंड कर सकते हैं। आप अपने टीचर के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, लाइव पोल में पार्ट ले सकते हैं। और ये सभी फीचर आपको मिलेंगे एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी पर और इन सभी बेनिफिट्स का लाभ उठाइए। और हाँ देखिए, अगर आप मेरा कोड जो कि है crack exam 10 यूज करते हैं तो आपको एडिशनल 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलता है। तो आपको इन सभी क्लासेस के जो लिंक हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहां जाकर के आप इन सबका बेनिफिट उठा सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 12 दिसंबर को। तो हर साल 12 दिसंबर को यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे के रूप में मनाया जाता है और इसको मनाने का उद्देश्य है सभी की स्वास्थ्य देखभाल तक पहुंच हो सके। थीम क्या रही इस बार की? Leave no one behind when it comes to health, invest in health system for all. अब देखिए जरा दिसंबर में कौन-कौन से डे मनाए हमने। 1 दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे मनाया। 1 दिसंबर को ही नागालैंड ने अपना 59वां स्थापना दिवस मनाया। 1 दिसंबर को ही बीएसएफ ने अपना 57वां स्थापना दिवस मनाया। बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल नए बन गए पंकज कुमार सिंह। 2 दिसंबर को नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे मनाया गया, राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस। 2 दिसंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस मनाया गया। 2 दिसंबर को ही विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस, वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे मनाया। फिर 3 दिसंबर को विश्व विकलांग दिवस, वर्ल्ड हैंडीकैप डे मनाया। 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया गया। हमारे, अ, नौसेना प्रमुख है आर हरिकुमार। 4 दिसंबर को ही इंटरनेशनल डे ऑफ बैंक्स, अंतर्राष्ट्रीय Bank दिवस के रूप में मनाया गया। 5 दिसंबर को वर्ल्ड सॉइल डे मनाया, विश्व मृदा दिवस। 6 दिसंबर को भारत और बांग्लादेश ने मैत्री दिवस के रूप में मनाया। 7 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस मनाया गया, इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे। फिर 9 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस के रूप में मनाया गया, इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे।
फिर 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाया गया, ह्यूमन राइट्स डे। 11 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस मनाया गया और 12 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस के रूप में मनाया गया। तो दिसंबर के ये इंपॉर्टेंट डेज अभी तक हमने मनाए, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए हाल ही में किसने हाउस ऑफ लॉर्ड्स में 21वीं सेंचुरी आइकन अवार्ड जीता? तो आंसर होगा अमित गोयनका। तो जी एंटरटेनमेंट एंटरप्राइजेज लिमिटेड के अध्यक्ष हैं ये अमित गोयनका, जिनको अभी 11 दिसंबर को हाउस ऑफ लॉर्ड्स में 21वीं सेंचुरी आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये पुरस्कार अमित गोयनका की ओर से जी नेटवर्क यूके के बिजनेस हेड पारुल यादव ने प्राप्त किया। तो लंदन के स्क्वायर्ड वाटरमेलन कंपनी दुनिया के लिए एक मिसाल कायम करने वाली शख्सियतों को हर साल 21वीं सेंचुरी आइकन अवार्ड से सम्मानित करती है। बाकी रोपेश गोयल आईआईटी कानपुर के साइंटिस्ट हैं ये, इन्हें अभी यंग जियोस्पेशियल साइंटिस्ट अवार्ड मिला था। अयान शंकटा 2021 का international young eco hero award मिला था इनको, और Mohammad Azam national youth award मिला था इनको। तो ये नाम भी आपने जरूर सुने होंगे Current Affairs में ही। बढ़ते आगे। बताइए हाल ही में किस भारतीय गणितज्ञ को सिप्रियन फॉयस अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा निखिल श्रीवास्तव। तो भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ हैं ये निखिल श्रीवास्तव, जो कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी बर्कले में पढ़ते हैं। उन्हें अभी एडम मार्कस और डैनियल स्पीलमैन के साथ अमेरिकन मैथमेटिकल सोसाइटी के द्वारा ऑपरेटर थ्योरी में प्रथम सिप्रियन फोयस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। क्या नाम है? निखिल श्रीवास्तव। बाकी देखो प्रियंका मोहिते, आपको याद होगा 2020 का Tenzing Norgay national adventure award मिला था इनको। डॉक्टर रणदीप गुलेरिया भी याद होगा, 22वां लाल बहादुर शास्त्री पुरस्कार मिला था। और एस वी सरस्वती, बताओ कौन से वर्ष का नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड मिला था इनको? तो आंसर होगा 2020 का। और 2021 का किसको मिला? भानुमति घीवला को। तो ये दोनों नाम याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए भाषा संगम किस केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया जाने वाला एक नया एप्लीकेशन है? तो आंसर होगा शिक्षा मंत्रालय। तो अभी शिक्षा मंत्रालय, अच्छा हमारे शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान। तो अभी शिक्षा मंत्रालय ने कम से कम 75 लाख लोगों को अपनी मातृभाषा के अलावा अन्य भाषाओं में बुनियादी बातचीत क्षमता हासिल करने में मदद करने के लिए भाषा संगम नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया। इस एप्लीकेशन में 22 भारतीय भाषाओं में टेक्स्ट और ऑडियो दोनों प्रारूपों में, दोनों फॉर्मेट में सामान्य उपयोग के 100 से अधिक वाक्य हैं। और एप्लीकेशन का उद्देश्य है एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना को बढ़ावा देना। नाम ध्यान रखना एप्लीकेशन का, किस मंत्रालय ने लॉन्च किया ये भी। बढ़ते आगे।
फिर बताइए अभी हाल ही में किसे व्हाइट हाउस कार्यालय के प्रमुख के रूप में पदोन्नत किया गया? तो आंसर होगा गौतम राघवन। तो अभी अमेरिकी जो राष्ट्रपति हैं जो बाइडेन, उन्होंने भारतीय अमेरिकी राजनीतिक सलाहकार गौतम राघवन को पदोन्नत करते हुए, यानी कि उनकी पोस्ट बढ़ाते हुए व्हाइट हाउस में राष्ट्रपति के कार्मिकों के कार्यालय का प्रमुख बनाया गया। बाकी संजीव मेहता फिक्की के प्रेसिडेंट बने अभी ये, Ittira Davis Ujjivan small finance bank के एमडी सीईओ बने और Pradeep Shah national asset reconstruction company के चेयरमैन बने। ये जितने भी ऑप्शन मैं आपको बता रहा हूं ये भी लेटेस्ट Current Affairs के सारे अपॉइंटमेंट्स हैं, ध्यान रखना इनको भी। बढ़ते हैं आगे। अच्छा फिर बताइए अभी हाल ही में जारी रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर के रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा पत्रकारों को बंधक बनाने वाला देश कौन सा है? तो आंसर होगा चाइना। तो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर की एक रिपोर्ट में कहा गया कि चाइना दुनिया का सबसे बड़ा पत्रकारों को बंदी बनाने वाला देश है, जिसने कम से कम 127 पत्रकारों को हिरासत में लिया है। तो the great leap backgrounds of journalism in China के नाम से एक रिपोर्ट आई है और उस रिपोर्ट में राय और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबद्धताओं के खिलाफ चीन के उल्लंघन का खुलासा किया गया। तो एक्चुअली में कोविड 19 के संकट के बारे में जनता को सूचित करने के लिए 2020 में कम से कम 10 पत्रकारों और ऑनलाइन टिप्पणी करने वालों को गिरफ्तार किया गया था। अच्छा, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर से आपको कुछ याद आया होगा, कई बार मैं बता चुका हूं। इन्होंने एक रिपोर्ट जारी, एक इंडेक्स जारी किया था, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, याद आया? उसमें भारत की रैंक 142 है और टॉप पे नॉर्वे है। अब पत्रकारों की बात हुई, एक प्रश्न बनेगा यहां से, पूछा जाएगा पुलित्जर पुरस्कार इसका संबंध किससे है? तो आंसर होगा पत्रकारिता से। और 2021 का पुलित्जर पुरस्कार किसे मिला? तो मेघा राजगोपालन को। और इसी से मिलता जुलता बनता है एक प्रश्न, प्रित्जकर पुरस्कार, इसका संबंध वास्तुकला से है, आर्किटेक्चर से है, बताया था मैंने आपको। और 2021 का मिला किसे? लिकोटिन और लुई फिलिप को। और क्या ये पुरस्कार किसी भारतीय को मिल चुका है? तो कल परसों ही बताया था मैंने आपको कि प्रित्जकर पुरस्कार पाने वाले एकमात्र भारतीय हैं कौन? बालकृष्ण दोषी, 2018 में इनको मिला था। और बालकृष्ण दोषी का नाम भी अभी न्यूज में आया था कि रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से सम्मानित किया जाएगा, तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किस देश ने 2021 में लोकतंत्र के शिखर सम्मेलन की मेजबानी की? तो आंसर होगा अमेरिका। तो अमेरिकी जो प्रेसिडेंट हैं जो बाइडन, उन्होंने लोकतंत्र के लिए पहले White House summit for democracy का उद्घाटन किया, जो कि 9 से 10 दिसंबर के बीच हुआ। और भारत के प्रधानमंत्री ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया। और वहां पे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आभासी रूप से यानी कि वर्चुअली इस समिट में भाग लेते हुए उसको संबोधित करते हुए कहा कि भारतीयों में लोकतांत्रिक भावना यानी कि डेमोक्रेटिक स्पिरिट और बहुलवादी लोकाचार यानी कि प्लूरलिस्टिक एथोस निहित है।
और इस समिट फॉर डेमोक्रेसी में टोटल 100 देशों ने पार्टिसिपेट किया। अब बात अमेरिका की है तो ये रहा मैप में अमेरिका। कैपिटल इसकी क्या है? वॉशिंगटन डीसी है। डीसी मतलब क्या होता है? District of Columbia. वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं जो बाइडेन, फोर्टी सिक्स्थ नंबर के हैं और अमेरिका के सबसे उम्रदराज प्रेसिडेंट भी यही है। और यहाँ की वाइस प्रेसिडेंट कौन है? कमला हैरिस है। अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति है ये। और कमला हैरिस के नाम से तीन बुकें आपको याद रखनी है, the truth we hold, super heroes are everywhere और स्मार्ट ऑन क्राइम। और अभी कमला हैरिस के ऊपर एक बुक भी लिखी थी, किसने? चिदानंद राजघट्टा ने। उस बुक का नाम क्या है? कमला हैरिस फिनोमिनल वुमेन। बाकी नीरा टंडन का नाम भी न्यूज में था, जो बाइडेन के स्टाफ सचिव बनने वाली पहली भारतीय अमेरिकी है ये। अच्छा, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति जो थे डोनाल्ड ट्रंप, अभी उन्होंने खुद का सोशल मीडिया एप्लीकेशन लॉन्च किया था। उस एप्लीकेशन का नाम बता सकते हो आप? चलिए उस एप्लीकेशन का नाम कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए, देखते हैं किस किस को पता है। अभी अमेरिका के पहले जो अश्वेत रक्षा मंत्री थे उनका निधन हो गया, उनका नाम क्या था? कॉलिन पॉवेल। अमेरिकी सेना की प्रथम महिला सचिव का नाम है क्रिस्टीन वर्मत। अमेरिका के अटॉर्नी जनरल कौन बने थे? Merrick Garland. अमेरिका के पहले अश्वेत रक्षा मंत्री कौन बने? लॉयड ऑस्टिन। और यहाँ के विदेश मंत्री यानी कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बने एंथोनी ब्लिंकन। और पहली महिला वित्त मंत्री फाइनेंस मिनिस्टर बनी कौन? जेनेट येलेन। अच्छा, अमेरिका के साथ में हम कौन कौन से एक्सरसाइज करते हैं? मालाबार नौसैनिक अभ्यास करते हैं, वज्र प्रहार करते हैं, युद्ध अभ्यास करते हैं और टाइगर ट्रम्प भी हम इसी के साथ करते हैं। एक कोप इंडिया भी करते हैं हम यूएसए के साथ में ही, तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए 2021 तक दुनिया की सबसे मूल्यवान एड टेक कंपनी कौन सी है? तो आंसर होगा बायजूस। तो बेंगलुरु बेस्ड बायजूस एक भारतीय बहुराष्ट्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी, प्रौद्योगिकी यानी कि टेक्नोलॉजी एडटेक कंपनी है, एजुकेशन टेक्नोलॉजी कंपनी है। और अब ये 18 बिलियन डॉलर के मार्केट कैप यानी कि बाजार पूंजीकरण के साथ दुनिया की सबसे मूल्यवान एडटेक कंपनी है। अभी बायजूस ने ऑस्ट्रिया में मुख्यालय वाले जियो जेब्रा को खरीद लिया है। इसे 10 करोड़ डॉलर में खरीदा है। जियो जेब्रा में इंटरेक्टिव गणित सिखाई जाती है और ये बायजूस का नौवां बड़ा अधिग्रहण है, तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए चौसठवीं राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप पे किसने सीनियर और जूनियर एयर राइफल्स दोनों में स्वर्ण पदक जीता? तो आंसर होगा दिव्यांश सिंह पंवार ने। अच्छा, ये चौसठवीं राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप कहां पे हुई? भोपाल में। तो इसमें दुनिया के पूर्व नंबर वन दिव्यांश सिंह पंवार ने सीनियर और जूनियर एयर राइफल दोनों में गोल्ड मेडल जीता है। अवनी लेखरा, ये भी शूटर है, 10 मीटर एयर राइफल में टोक्यो पैरालंपिक में गोल्ड जीता था इन्होंने और ये पहली भारतीय महिला बनी थी पैरालंपिक में गोल्ड जीतने वाली, तो इनका नाम भी याद होगा आपको। बढ़ते आगे।
फिर बताइए ईएसजी रिपोर्ट लॉन्च करने वाली भारत की पहली एयरलाइन कौन सी है? तो आंसर होगा इंडिगो। ईएसजी मतलब एनवायरमेंट सोशल एंड गवर्नेंस। तो इंडिगो भारत की पहली एयरलाइन है जिसने ईएसजी रिपोर्ट को लॉन्च किया। इंडिगो ने घोषणा की है कि उसने CSIR Indian Institute of Petroleum Dehradun के साथ भारत और दुनिया भर में सस्टेनेबल एविएशन फ्यूल की तैनाती में हाथ मिलाने के लिए एक समझौता किया है। अच्छा बताओ वो कौन सी एयरलाइन है जिसने अभी अपना नाम बदला था? तो आंसर होगा गो एयर। और नाम बदल के क्या कर लिया? गो फर्स्ट। हमारे एविएशन मिनिस्टर कौन है? ज्योतिरादित्य सिंधिया। अच्छा बताइए, दिल्ली में जो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो किस वर्ष तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन वाला हवाई अड्डा बन जाएगा? तो आंसर होगा 2030 तक। और अभी हरियाणा के हिसार एयरपोर्ट का नाम बदल के किसके नाम पर रख दिया गया? महाराजा अग्रसेन के नाम पे। और यह हरियाणा का पहला सिविल एयरपोर्ट एयरपोर्ट होगा। यह अब तक हमारी सेना का एयरपोर्ट था। और अभी किस एयरपोर्ट को काउंसिल इंटरनेशनल का रोल ऑफ एक्सीलेंस अवार्ड मिला था? तो आंसर होगा कोचिन एयरपोर्ट को। और पूछा जाए कि 2021 Skytrax world airport award ranking में भारत का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट कौन सा रहा? तो आंसर होगा दिल्ली एयरपोर्ट, यानी कि इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो वर्ल्ड की सूची में 45 नंबर पे था। फर्स्ट नंबर पे था कतर का हमाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में पूछा गया था अभी हाल ही में किसे रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा बालकृष्ण दोषी को। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज अगर सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा। जो भी आपका स्टडी ग्रुप हो गया व्हाट्सएप पे या फेसबुक पे, तो प्लीज एक बार वीडियो के लिंक को शेयर जरूर कर देना और इन सभी क्वेश्चंस का क्विज जरूर लगा लेना, इनका टेस्ट जरूर लगा लेना, ताकि आपको पता चल जाए आपका परफॉर्मेंस कैसा रहा, कितने क्वेश्चन आपको याद रहे। और आज आपने क्वेश्चन पढ़े तो ऑब्वियस सी बात है सारे क्वेश्चन तो आप राइट कर दोगे, साथ में ये भी टेस्ट करा करो कि 3-4 दिन वाला पहले कोई सा भी क्विज खोल लो और उसको भी सॉल्व करो और फिर देखो वहां पे आपका परफॉर्मेंस कैसा रहा, कितने टाइम में क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हो, क्या रैंकिंग आपकी बन रही है। साथ में इसकी पीडीएफ भी वहां पे आपको मिल जाएगी, एप्लीकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। साथ में टेलीग्राम यूज करते हो तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम इसलिए कि कोई भी ऑडियो या वीडियो अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन आपको वहां पे मिल जाता है, अगर यूट्यूब से नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो। बाकी खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you.